Hello friends,
welcome back to Darpan Boutique.
तो कैसे हैं आप सभी?
आज हम आपको बताने वाले हैं सिंपल कुर्ते में स्पेशल चीज़ ये रहने वाली है, पीछे का जो नेक रहेगा वो हम कपड़े के ऊपर कटिंग करेंगे और जो आगे का नेक रहेगा वो हम बकरम के ऊपर कटिंग करेंगे।
सिंपल कुर्ता।
और इसमें आपको ये डाउट रहता है या फिर आप लोग ये सोचते हैं कि पीछे का गला जब हम कपड़े पे कटिंग कर रहे हैं तो कितनी विड्थ रख लें और आगे का गला अगर हम बकरम पे कटिंग कर रहे हैं तो कितनी विड्थ रख लें। ये डाउट हम आपका आज क्लियर कर देंगे। और आपका फिटिंग में भी एक डाउट रहता है, वो रहता है कि बॉडी में कितनी लूजिंग दे, मार्जिन कितना रखें, ये डाउट भी आपका इसी वीडियो में क्लियर हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स चलिए करते हैं डेली वेयर कुर्ते की कटिंग करना स्टार्ट। डेली वेयर कुर्ता बनाने के लिए हमने फैब्रिक लिया है। लंबाई में ये फैब्रिक दो मीटर है और चौड़ाई में ये फैब्रिक चालीस इंच का है। तो ये हमने डबल करके रखा है और ये हमारा फैब्रिक उल्टा फैब्रिक है, अंदर वाला फैब्रिक सीधा है। इसको एक बार और फोल्ड कर देंगे। दामन से दो इंच बड़ा, दामन हमारे बीस इंच के हैं, उसका आधा हो जाएगा दस इंच और ये जो फैब्रिक लिया है वो लिया है हमने बारह इंच का। और ये रहा हमारा मेजरमेंट। लंबाई हमारी पैंतीस इंच की है, सीना हमारा तैंतीस है, कमर हमारी उनतीस है, हिप का जो साइज़ है वो हमारा छत्तीस है, चौक हमारे उन्नीस इंच के रहेंगे, दामन हमारे बीस इंच के रहेंगे, आस्तीन हमारी सोलह इंच की रहेगी और आस्तीन की जो गोलाई रहेगी वो ग्यारह रहेगी, गला हमारा आगे का छः रहेगा और पीछे का चार रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स इसकी मार्किंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम शोल्डर के निशान लगाएंगे। शोल्डर के निशान कैसे लगाना है आपको, आपको पहले बैक साइड का गला देखना है, बड़ा है या छोटा है। तो जो हम कुर्ता बना रहे हैं उसमें बैक साइड का गला छोटा रहेगा। तो पहले कपड़े को सीधा करने का निशान लगाना है, इसके बाद शोल्डर को डाउन करने का निशान लगाना है। शोल्डर को हमने पौने एक इंच डाउन कर लिया है। शोल्डर हमारे चौदह इंच के हैं, उसका आधा हो जाएगा सात इंच। आर्महोल्स भी आपको स्लीव्स के हिसाब से लगाना होते हैं। अगर आपकी स्लीव्स बड़ी स्लीव्स हैं, थ्री फोर्थ या फुल, तो फिर आपको आर्महोल्स सात इंच के रखना है। और अगर आपकी हाफ स्लीव्स हैं, मतलब छोटी छोटी स्लीव्स हैं, तो आपको आर्महोल्स छोटे रखना है। तो हमें सात पर निशान लगा लेना है। कमर हमारी चौदह इंच पर आएगी। चौक हमारे उन्नीस इंच के हैं तो साढ़े उन्नीस पर निशान लगाएंगे, आधा इंच हमारा ऊपर सिलाई में दबेगा। अब लगाएंगे हम लंबाई का निशान। तो हमारी लंबाई पैंतीस इंच की है, इसमें दो इंच प्लस कर लेंगे तो सैंतीस इंच पर निशान लगा लेंगे। दो इंच में से डेढ़ इंच हमारा यहाँ पर फोल्ड हो जाएगा नीचे साइड और आधे इंच ऊपर सिलाई में दब जाएगा। अब लगाएंगे हम फिटिंग के निशान। सीने की फिटिंग हमारी तैंतीस इंच है, दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो पैंतीस हो जाएगी। पैंतीस का चौथाई भाग करेंगे तो पौने नौ इंच आएगा। पौने नौ इंच पर निशान लगा लेंगे, ये नौ में दो पॉइंट कम। अब आप लोग पूछते हैं हमसे कि हम इसमें लूजिंग ऐड क्यों करते हैं, अगर हमारी फिटिंग तैंतीस की है तो तैंतीस के हिसाब से हम मार्किंग क्यों नहीं करते हैं। लूजिंग हम इसलिए ऐड करते हैं इसमें कि अगर हम कोई भी कपड़े को एकदम फिट बना लेंगे फिर हम उसको पहनेंगे कैसे, वो अंदर ही नहीं जाएगा, इसलिए हमें लूजिंग ऐड करना पड़ती है। क्योंकि हम सांस लेते हैं तो हमारी बॉडी थोड़ी सी बढ़ जाती है। बॉडी अगर हमारी बढ़ेगी तो उसके लिए थोड़ी जगह भी होना चाहिए। अगर हम कोई बिल्कुल भी जगह बड़ी नहीं रखेंगे तो फिर हम इसे पहन कैसे पाएंगे, फिर वो हमें कंफर्टेबल ही नहीं रहेगा। कंफर्टेबल नहीं रहेगा तो फिर बनाई हम कंफर्टेबल के लिए रहें। डेली वेयर कपड़े जो होते हैं वो कंफर्टेबल के लिए ही होते हैं।
तो इसलिए आपको लूजिंग ऐड करना बहुत ज़रूरी है। आप एक चीज़ और नोटिस कीजिएगा कि जब भी हम कभी खड़े होकर नाप लेते हैं तो अलग नाप आएगा और आप वही नाप बैठ कर लेंगे तो अलग नाप आएगा। जैसे कि मान लीजिए हमारा चेस्ट का नाप बत्तीस आया है ना, वही नाप हम अगर बैठ कर लेंगे तो हमारा तैंतीस से चौंतीस इंच ज़रूर आएगा। आप एक बार नाप के भी देखिएगा। तो इसलिए हम इसमें लूजिंग ऐड करते हैं क्योंकि हमें हमेशा खड़े ही तो नहीं रहना है, कभी बैठेंगे भी लेटेंगे भी, बाकी सारी जो क्रियाएं होती हैं वो सब करेंगे ही, इसलिए हमें इसमें थोड़ी लूजिंग डालकर बनाना होते हैं। कमर हमारी उनतीस है, दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो इकतीस हो जाएगी, इकतीस का चौथाई भाग करेंगे तो पौने आठ इंच आएगा, पौने आठ पर निशान लगा लेंगे, आठ में दो पॉइंट कम। हिप का जो साइज़ है हमारा वो छत्तीस इंच है, दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो अड़तीस हो जाएगा, अड़तीस का चौथाई भाग करेंगे तो साढ़े नौ इंच आएगा, साढ़े नौ पर निशान लगा लेंगे। दामन हमारे बीस इंच के हैं, उसका आधा करेंगे तो दस हो जाएगा, दस पर निशान लगा लेंगे। अब इन निशानों को लंबा कर लेंगे, इसको इससे मिला देंगे, इसको इससे मिला देंगे। यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच लेंगे, यहाँ पर एक इंच पर निशान लगाना है आपको और आर्म होल्स का शेप ड्रॉ कर लेना है। इस निशान से इस निशान को मिला देंगे। यहाँ पर एक इंच का मार्जिन रखेंगे चौक मोड़ने के लिए। अब इसी निशान पर से कटिंग कर देंगे। यहाँ पर हमें दो इंच का मार्जिन लेना है और मार्जिन हम क्यों रख रहे हैं, ताकि इन फ्यूचर आप कभी भी मोटे हो जाएं तो आप इस कपड़े को खोलकर बाद में भी पहन सकें। इसी निशान के ऊपर से कटिंग कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर कट्स लगा लेना है। एक यहाँ सीने के पास लगाएंगे, एक कमर के पास, एक यहाँ चौक के पास, एक यहाँ चौक मोड़ने का, एक यहाँ सेंटर पर कट लगाएंगे। इसकी कटिंग तो हमारी हो गई है। अब आप लोग हमसे एक चीज़ और पूछते हैं कि यहाँ पर जब हमने नाप के साथ दो इंच लूजिंग ऐड कर ली है, इसके बाद दो इंच का कपड़ा और एक्स्ट्रा क्यों रखा है। ये जो हमने निशान लगाया है, सिलाई तो हमारी यहीं से आएगी, पर ये जो हम फैब्रिक एक्स्ट्रा रख रहे हैं ये रखते हैं हम बाद के लिए। अगर हम इन कपड़ों को जैसे रख लेते हैं, थोड़े दिन बाद पहनते हैं, तो अगर हम थोड़े हेल्दी हो जाएंगे तो उसके बाद भी आप लूज़ करके उनको पहन सकें, इसलिए हमने ये फैब्रिक को एक्स्ट्रा रखा है। अब इन फैब्रिक को अलग-अलग कर लेना है, बैक पार्ट इसमें से हटा देना है और फ्रंट पार्ट को वापस से जमा कर रख लेना है। इसमें आगे साइड हमको गोलाई करना है, तो यहाँ से इंची टेप को रखेंगे और पौने एक इंच पर निशान लगाएंगे, एक इंच में दो पॉइंट कम। यहाँ पर गोलाई कर देंगे और इसको यहाँ पर लाकर मिला लेंगे। अब इसी निशान पर से कटिंग करेंगे। अब हमें आगे गला कटिंग करना है, तो आगे गला हमारा बकरम पर बनेगा, तो सवा दो इंच पर हम गले की विड्थ रखेंगे और यहीं से इसको तिरछे में कट कर लेंगे सवा दो इंच पर। अब हमने बकरम ले लिया है, बकरम की चौड़ाई रखी है हमने सात इंच और लंबाई में हमने इसे थोड़ा बड़ा रख लिया है। अब इसको यहाँ से डबल कर लेंगे। ये बकरम हमारा सनी बकरम है। गले की विड्थ रखेंगे हम पौने तीन इंच और गले की लंबाई हमारी छः इंच की है तो हम गला गले के निशान लगाएंगे हम साढ़े छः इंच पर। आधा इंच हमारा ऊपर सिलाई में दब जाएगा तो छः इंच तैयार आ जाएगा। अब लाइन खींच के बॉक्स बना लेंगे। इसमें हम इस टाइप का गला कटिंग करेंगे, ऐसा और ऐसा। यहाँ से लेके यहाँ तक की जो, जो हमने लंबाई रखी है वो है ढाई इंच। इसी निशान पर से कटिंग कर देंगे। अब आधा इंच दूरी से बाहर साइड से कटिंग कर देंगे। गला हमारा कटिंग हो गया है। ये कुछ इस टाइप का हमारा बन के आएगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसकी जो हमने कपड़े पे कटिंग की है उसकी विड्थ रख ली हमने सवा दो इंच और जो बकरम पे कटिंग की है उसकी विड्थ रख ली हमने पौने तीन इंच। तो ये सही कैसे बैठेगा? तो देखिए ये कैसे सही बैठेगा। जब हम इसको यहाँ पर अटैच करेंगे तो ये हमारा कुछ ऐसे ही अटैच होगा। जब हम यहाँ सिलाई लगाएंगे तो ये हमारा इस टाइप से आएगा। तो जो हमें सिलाई लगाना है वो हमें फिक्स पर से लगाना है, इसमें बकरम को नहीं दबाना है, सिलाई में बकरम नहीं दबेगा हमारा। तो यहाँ पर सिलाई लगाते समय हमें यहाँ पर थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा चाहिए होता है, इसलिए हमने इसमें सवा दो इंच और इसमें पौने तीन इंच विड्थ रखी थी। फ्रंट पार्ट का तो मैंने आपको समझा दिया है। अब मैं आपको बैक पार्ट कटिंग करके बताती हूँ। बैक पार्ट का नेक, तो बैक पार्ट के गले की विड्थ रखेंगे हम सवा दो इंच और लंबाई में रखना है हमें इसको चार इंच। यहाँ पर भी सवा दो इंच रख लेंगे, लाइन खींच के बॉक्स बना लेंगे और गला इसमें ड्रॉ कर लेंगे। अब यहीं से कटिंग कर लेंगे। बैक पार्ट के नेक की कटिंग हमने कर ली है। जैसे हमने बैक पार्ट में गले की विड्थ रखी है सवा दो इंच कपड़े पर, और यही हमने विड्थ रख ली आगे वाले में भी। सिर्फ कपड़े पे हमने सवा दो सवा दो रख ली है और बकरम पे रखी है हमने पौने तीन इंच। जब हम इसमें गले में पट्टी लगाएंगे बैक साइड तो यहाँ पर हमारी सिलाई में इतना आधा आधा इंच दब जाएगा, इतना हमारा सिलाई में दबेगा। तो जब हमारी इसकी चौड़ाई बचेगी वो आधे इंच कम हो जाएगी। जब हमारा आधे इंच सिलाई में दब जाएगा तो इस वाले गले की विड्थ भी हमारी पौने तीन इंच हो जाएगी। तो इसीलिए हम कपड़े के ऊपर जब कटिंग करते हैं तो विड्थ रखते हैं सवा दो इंच और बकरम पर जब विड्थ रखते हैं तो पौने तीन इंच रखते हैं, क्योंकि बकरम पर सिलाई नहीं आती है, सिलाई लगाते हैं हम इसके बिल्कुल बगल से, इसलिए हमें बकरम पर पौने तीन इंच और कपड़े पर सवा दो इंच विड्थ कटिंग करना होती है। अब हमारे इतने कुर्ते की कटिंग हो गई है। यहाँ से हमारा कुर्ता अभी बंद है, इसको हमने कटिंग नहीं किया है तो इसको भी कटिंग करके खोल देते हैं। अब ये जो हमारा फैब्रिक बचा हुआ है इसमें से निकालेंगे हम स्लीव्स। ये फैब्रिक हमारा डबल में तो पहले से रखा हुआ है, इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा फोर फोल्ड। अब लगाएंगे हम स्लीव्स की लंबाई का निशान। तो तैयार स्लीव्स हमारी सोलह इंच की है, आधा इंच हमारा ऊपर सिलाई में दबेगा तो हमने साढ़े सोलह पर निशान लगा लिया है और एक इंच हमें नीचे साइड लगाना है मोड़ने के लिए। स्लीव्स की फिटिंग हमारी ग्यारह है, उसका आधा हो जाएगा साढ़े पाँच इंच और दो इंच का इसमें हम मार्जिन ले लेंगे। सीधी लाइन खींच लेंगे। अब यहाँ से यहाँ तक की जो चौड़ाई रखना है हमें, सीने का चौथाई भाग हमारा पौने नौ इंच निकला था, इसमें एक इंच प्लस करके पौने दस इंच पर निशान लगाना है। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये पौने दस इंच रख लिया हमने और यहाँ से इंच टेप को रखना है और साढ़े तीन इंच पर निशान लगा देना है डाउन करने का। अब स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे, इस निशान से इस निशान को मिला देंगे। और यहाँ पर हमने एक इंच बढ़ाकर क्यों रखा है, क्योंकि यहाँ पर हमें कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए, फिटिंग में भी आ जाए, इसीलिए इन्हीं निशानों पर से कटिंग कर देंगे।
यहाँ पर कट्स लगा लेंगे। एक कट हमें यहाँ सेंटर पे लगाना है, दो कपड़े पकड़ना है और नीचे के दो में गोलाई कर देना है। यहाँ से लेके यहाँ तक एक इंच छोड़ना है। इसके बाद एक इंच अंदर साइड गोलाई करना है और दो इंच पहले ही इसको ख़त्म कर देना है, क्योंकि ये हमारा इतना फैब्रिक मार्जिन में जाएगा। गोलाई भी हमारी हो गई है, स्लीव्स की कटिंग भी हमारी हो चुकी है। इसी के साथ हमारे सिंपल डेली वेयर कुर्ते की कटिंग कंप्लीट हो गई है। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गई होगी। मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा समझाने की कोशिश की है। अगर आपको ये अच्छा लगा है और समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आपको प्रीति इतने ही अच्छे तरीके से स्टिच करना भी बताएगी।
तो चलिए फ्रेंड्स, करते हैं हम अपने सिंपल वाले कुर्ते की Stitching करना स्टार्ट। और ये हमारा सिंपल कुर्ता है तो इसलिए बनाने में ये बहुत ही सिंपल होता है। अगर आप Beginners भी हैं तो भी आप इसको आसानी से बना सकते हैं, क्योंकि मैं आपको बहुत ही ईजी तरीके से बनाना सिखाऊंगी। सबसे पहले हम स्टार्टिंग करेंगे। ये जो हमने निशान लगाए थे फिटिंग वाले निशान, इनको हमें पहले पीछे वाले पार्ट में उठा देना है। ये जो हमारा चौक का कट है, यहाँ से यहाँ से हमें एक और ये दो, ये दो फैब्रिक उठाना है और निशान के ऊपर ऐसे नाखून रख देना है और यहाँ पर एक छोटा सा निशान लगा देना है और ऐसे ही हमें यहाँ पर करना है। तो ये देखिए इस टाइप से हमारी इसमें फिटिंग आएगी। तो एक साइड तो हमारे निशान पहले से लगे हुए थे, एक साइड हमने खुद ने लगा लिए हैं। निशान उठाने के बाद अब हमें बनाने हैं नेक। तो फ्रंट और बैक पार्ट को अलग अलग कर लेंगे क्योंकि निशान तो हमने उठा ही लिए हैं। पहले हम बैक के गले की पट्टी कटिंग करेंगे। तो ये जो हमारे पास बचा हुआ फैब्रिक है इसको ले लेना है। इसको हमने लिया, यहाँ से हम इसको फोल्ड कर देंगे, यहाँ पर नाखून लगाएंगे। अब यहाँ से ये फैब्रिक हमारा पैक है, यहाँ से ये नेक भी पैक है, तो यहाँ से हम इस फैब्रिक को मिला देंगे, इसी की बराबरी से कटिंग कर लेंगे। इसी की बराबरी से कटिंग करने के बाद नेक को हटा देंगे। अब यहाँ से हमें डेढ़ डेढ़ इंच बाहर साइड से कटिंग करना है। अगर आपको यहाँ से अंदाज से करने में दिक्कत हो तो आप मार्किंग करके भी कर सकते हैं। पट्टी हमारी निकल गई है। अब हम इस पट्टी को यहाँ से ओपन कर लेंगे और इसको हम यहाँ से बाहर साइड से पतला पतला फोल्ड करेंगे। सिर्फ एक सेंटीमीटर ही इसके ऊपर हम फैब्रिक फोल्ड कर रहे हैं। इस पट्टी को फोल्ड कर लिया है। अब हमने अपना बैक पार्ट ले लिया है, इसमें हम पट्टी लगाएंगे। अब इसमें आपको ध्यान क्या रखना है, जब हमने इस नेक की कटिंग की थी इसी के ऊपर, तो हमने इसकी विड्थ रखी थी सवा दो इंच, ठीक है। अभी हम पट्टी लगाएंगे, यहाँ से फैब्रिक दब जाएगा तो इसकी विड्थ हो जाएगी हमारी पौने तीन इंच। इसको हमने खोल के सीधा करके रखा है। ये देखिए ये निशान वाली साइड हमारी नीचे है, यहीं पे हमें रखना है इसको। इसी के ऊपर हम यहाँ पर पट्टी रख देंगे। पट्टी को हमेशा बीच से नाप कर रखा जाता है। अब यहीं से हम सिलाई लगाएंगे, एक सेंटीमीटर दबाएंगे और सिलाई लगाएंगे।
पट्टी हमने एक सेंटीमीटर दबा के अटैच कर दी है। अब यहीं पे हम गोलाई में कट्स लगा देंगे। कट्स लगाने के बाद ये जो मार्जिन है हमारा यहीं पर रहेगा, पट्टी हमारी इस साइड जाएगी, पट्टी इस साइड जाएगी और इसके ऊपर मार्जिन को अटैच करेंगे। ये पट्टी के ऊपर ये मार्जिन अटैच होगा तो इसके लिए हम एक सिलाई लगाएंगे। मार्जिन को पट्टी के ऊपर अटैच करने की हमने सिलाई लगा दी है। बस इसमें आपको यही ध्यान रखना है, ये मार्जिन आपका इस साइड नहीं पलटना चाहिए, नहीं तो फिनिशिंग नहीं आती है फिर। ये देखिए, ये हमारा पीछे का नेक बन के हो गया है तैयार। तो बैक नेक की पट्टी आपको इतनी ही लगानी है, पूरी अंदर नहीं पलटनी अभी, इतना ही हम इसको रख लेंगे तैयार करके। अब ये फ्रंट वाला नेक लेंगे और फिर से ये बचा हुआ फैब्रिक ले लेंगे। अब इस नेक को इसके ऊपर खोल के रखना है, यहाँ से इसके ऊपर सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। ये हमारा अटैच हो चुका है यहाँ पर बकरम। अब इसी की बराबरी से एक सेंटीमीटर का मार्जिन रखेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। इतना ही मार्जिन हम अंदर साइड से भी रख के कटिंग कर देंगे। इसकी कटिंग भी हो चुकी है। ये जो बाहर साइड वाला मार्जिन है इसको इसके ऊपर फोल्ड करते जाएंगे। बकरम पे नेक हमारा तैयार हो गया है। अब हमने ले लिया है अपना फ्रंट पार्ट, यहाँ से इसको ओपन कर लेना है और ये जो लाइन आ रही है हमारी क्रीच, ये हमारी सेंटर की लाइन है, इस पर हम इस तरह से निशान लगा लेंगे। अपना नेक लेंगे, इसके ऊपर यहाँ पर रख लेंगे। रखना कैसे है कि ये जो हमारा सवा दो इंच वाला कट है ना, इससे हमें ये वाला मिलाना है, ये वाली लाइन मिला देना है। इस तरह से रखेंगे और सिलाई हम इतने दूर से लगाएंगे, यहाँ से नहीं लगेगी, यहाँ से लगेगी सिलाई, और बकरम के बिल्कुल बगल से लगानी है। यहाँ पर हमने नोक के पास सुई को अंदर कर दिया है, इस वाले को मिला देना है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाना है और सुई को अंदर करना है। अब यहाँ से फिर टर्न करेंगे। नेक को हमने यहाँ पर अटैच कर दिया है। यहाँ से हमारी सिलाई लगी बकरम की बिल्कुल बगल से, तो इसकी विड्थ जो बन के हमारी तैयार आ रही है वो पौने तीन इंच आ रही है, क्योंकि सिलाई तो हमारी यहीं से लग रही है, बकरम तो दब नहीं रहा और ये फैब्रिक तो दब रहा है, इसलिए हमारी बन के आ रही है ये पौने तीन इंच। इसी के बराबरी से हम इसकी कटिंग कर देंगे। कटिंग करने के बाद एक कट हमें यहाँ पर लगाना है, एक कट हमें यहाँ पर लगाना है और एक यहाँ पर लगाना है। अब यहाँ से ऐसे लेना है हमें और इसको अंदर पलटना है, पूरा अंदर पलट देना है और यहीं से हम इसके ऊपर पॉइंट की सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर भी हमें सुई को अंदर करना है, फिर टर्न करना है। पॉइंट की सिलाई लगाने के बाद ये जो हमारा बकरम है, यहाँ पर आप तुरपाई भी कर सकते हैं और यहाँ पर आप एक सिलाई और लगा सकते हैं इस बकरम को अटैच करने की। तो हम सिलाई लगा रहे हैं।
एक्स्ट्रा कपड़ा निकला है, इसकी कर देंगे फिनिशिंग धागे वगैरह की। फ्रंट का नेक भी हमारा बन के हो गया है रेडी। फिनिशिंग आप एक बार चेक कर सकते हैं कितना बढ़िया आया है। तो आपको भी इसी तरह से फ्रंट वाला मतलब बकरम वाला नेक तैयार करना है। तो इसकी विड्थ हमने पौने तीन इंच रखी थी और पौने तीन इंच ही बन के आई है। और बैक पार्ट में हमने कटिंग की थी सवा दो इंच, पट्टी लगने के बाद ये भी हो गई पौने तीन इंच। तो बैक की भी पौने तीन इंच और फ्रंट वाली भी पौने तीन इंच, तो हो गई ना दोनों बराबर, पौने तीन पौने तीन। तो अब हम कर लेते हैं शोल्डर अटैच। बैक पार्ट को हमने रख लिया है सीधा करके, इसके ऊपर हमें रखना है फ्रंट पार्ट को उल्टा करके। यहाँ से हम इस तरह से मिलाएंगे इस बकरम को इस सिलाई के बराबरी से, ये पट्टी वाली सिलाई से। इस पट्टी को बकरम के ऊपर पलट देंगे और पक्की सिलाई लगाकर अटैच करेंगे। इसी के ऊपर हम डबल सिलाई करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक की हमने कटिंग कर दी है। यहीं से हम इस वाले नेक को भी मिलाएंगे इस तरह से, इसके ऊपर पलट देंगे और इसको भी डबल सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे। दोनों शोल्डर अटैच हो चुके हैं। यहाँ से इसको खोल देना है, इस तरह से खोलेंगे, इस पट्टी को पूरा पीछे कर देंगे। ये देखिए लाइन कितनी बड़ी आ गई है, हमने बराबरी से मिलाया था तो ये आगे का नेक और पीछे का नेक नेक बिल्कुल भी अलग नहीं दिख रहा है, शोल्डर एकदम बराबर आ रहा है यहाँ से हमारा। अब यहीं से हम इस तरह से लेंगे और पट्टी के ऊपर कच्ची सिलाई लगा देंगे। कच्ची सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हमें तुरपाई करना है बाहर साइड और बाद में इस कच्ची सिलाई को हटा देना है। तो फ्रंट एंड बैक नेक बन के हो गया हमारा रेडी। तो I hope आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि फ्रंट नेक जो बकरम वाला होता है वो और बैक नेक जो पट्टी पे कटिंग होता है वो कैसे बनाएं। अब हम लगाएंगे इसमें स्लीव्स। अब हमने ये स्लीव्स ले ली है, यहाँ से इसको ओपन करके सिंगल कर देना है। सिंगल करने के बाद यहाँ से हमें एक और ये दो, दो पलटी में इसको फोल्ड करेंगे। अब यहीं से हमें ये दूसरी वाली स्लीव्स नीचे से लेना है और इस वाली को भी फोल्ड कर देना है। दोनों स्लीव्स को हमने फोल्ड कर दिया है। अब हम इसको कर लेंगे सीधा। सीधा करने के बाद इसमें हम ये वाली लेस अटैच करने वाले हैं। स्लीव्स में हमने लेस लगा दी है। अब हमें इन स्लीव्स में लेस लगाते या फोल्ड करते टाइम सिर्फ यही चीज़ ध्यान रखनी है कि गोलाई से गोलाई मिलना चाहिए या फिर यहाँ पर ये वाला हिस्सा एक दूसरे से मिलना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक साइड गोलाई आ रही है और एक साइड ये आ रहा है, इसमें क्या हमारी गलती हो जाती है। तो ये ही हमें इस चीज़ में ध्यान रखना है। अब ये जो हमारा बकरम वाला नेक है ये फ्रंट साइड है, तो यहाँ पर हम ये गोलाई वाली स्लीव्स लगाएंगे और ये वाली स्लीव्स इस साइड की हो जाएगी। अब ये जो कट है ये हमारा सेंटर का होता है, पर हम इसको सेंटर से थोड़ा आगे करके लगाते हैं क्योंकि यहाँ पर एक्स्ट्रा गोलाई होती है ना, इसीलिए। अब आपको मैं दोनों तरह से मेज़र करके दिखा देती हूँ। एक तो इसको हम सेंटर पर रख के मेज़र करेंगे ये देखिए हमने इसको सेंटर पे रखा और यहाँ से इस तरह से मेज़र कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा करके ही कर रहे हैं मेज़र। तो ये देखिए हमारी स्लीव्स इतनी बाहर निकल रही है, लगभग एक इंच, और यहाँ से मेज़र करेंगे आगे से, तो यहाँ से हमारी आधे इंच कम पड़ रही है। जब हम सेंटर से स्लीव्स मेज़र कर रहे हैं तो पीछे साइड से हमारी एक इंच बाहर निकल रही है और आगे साइड से आधे इंच कम पड़ रही है। अब ये जो हमारा सेंटर का कट है, हम शोल्डर से इसको एक इंच आगे रखेंगे। ये रहा हमारा शोल्डर, यहाँ से अब हम कट को रखेंगे। पहले हम पीछे साइड का करेंगे। ये देखिए जब हम यहाँ से मेज़र कर रहे हैं तो हमारी स्लीव्स एकदम फिक्स आ रही है, और फिर से यहीं से करेंगे आगे के लिए, तो यहाँ भी हमारी स्लीव्स एकदम फिक्स ही आ रही है। इसीलिए हम स्लीव्स को एक इंच आगे करके लगाते हैं ताकि स्लीव्स हमारी सही बैठे। अगर हम स्लीव्स के सेंटर को शोल्डर पे रख के लगा देते हैं तो पीछे साइड से ये जो हमारी स्लीव्स बाहर निकलती है, बाद में जब हम इसकी फिटिंग करते हैं, क्योंकि एक इंच बाहर निकल जाती है, मान लीजिए पीछे साइड से हमारी एक इंच बाहर निकल गई स्लीव्स, तो फिटिंग हमारी कुछ इस तरह से आएगी। तो ये स्लीव्स हमारी इतनी बढ़ेगी और यहाँ से ऐसी आएगी, तो ये वाली स्लीव्स हमारी यहाँ से छोटी बड़ी होती है। तो फिटिंग करते हैं ना जब हम इसकी, तो यहाँ पर हमें दिक्कत आती है इधर पे, इसीलिए हम इसको थोड़ा आगे करके लगाते हैं तो एकदम ये एकदम यहाँ पर फिक्स बैठती है, इसीलिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, स्लीव्स और कपड़ा हमारा बिल्कुल फिक्स बैठा है यहाँ से, और यहाँ से भी फिक्स आया। तो इस तरह से जब भी आप स्लीव्स लगाएंगे तो आपकी एकदम फिक्स बैठेगी, ना बड़ी होगी ना छोटी होगी। कटिंग तो दीदी ने आपको पहले ही बता दी थी कि आपको हमेशा चेस्ट के फोर्थ पार्ट से एक इंच फैब्रिक बढ़ा के रखना है Sleeves cutting करने में। इसी तरह से हमने दूसरी स्लीव्स को भी अटैच कर दिया है और इसी के ऊपर डबल सिलाई लगा दी है। तो ये वाली स्लीव्स भी हमारी लग गई और ये वाली भी लग गई। अब यहीं से इसको पलट देंगे और इधर से मिलाएंगे। ये मिलाया और इसको इस तरह से रखना है। अब हमें इसमें करनी है फिटिंग। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, ये चौक वाला कट है, यहाँ से यहाँ से पक्की सिलाई लगाना स्टार्ट करना है। यहाँ से इस तरह से सिलाई लगाते जाएंगे इस कट को मिलाकर, और यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे यहाँ से लेके यहाँ तक स्लीव्स की फिटिंग। तो इस साइड की फिटिंग तो हम इन निशानों के ऊपर से कर लेंगे, फिर हम इसको पलट देंगे और पलटने के बाद हम इस साइड फिटिंग करेंगे। तो मैं आपको इसी साइड की करना बता रही हूँ ताकि आप लोगों को यहाँ दूसरी साइड दिक्कत नहीं पड़े। निशान के ऊपर से तो आप लोग आराम से कर लेंगे। तो यहाँ चौक के पास से बराबरी से मिला के रख लिया है हमने। अब यहीं पे हम करेंगे पक्की सिलाई, जो हमने निशान लगाया था इसी के ऊपर से। यहाँ से इस वाले कट को, ये नीचे वाले कट को देखिए आ गया, मेरा नाखून दिख रहा है ना आपको यहाँ पे, ये इस तरह से इन दोनों को मिला देना है।
अब हमारी स्लीव्स की फिटिंग है ग्यारह इंच, तो ग्यारह का आधा साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। तो ये देखिए अभी हमारी स्लीव्स यहाँ से बराबर आई है। अगर ये हमारी स्लीव्स यहाँ पीछे वाले हिस्से से बाहर निकल जाती है तो यहाँ से भी ये बाहर निकलती है, तो हमें दिक्कत आती है फिटिंग करने में। अब हम इसके ऊपर कर देंगे डबल सिलाई। यहाँ तक तो इसी के ऊपर से करना है, पर स्लीव्स के ऊपर हम थोड़ी सी गोलाई देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब इसकी थोड़ी सी कटिंग कर देंगे आधे आधे इंच। अब यहाँ गोलाई है इसलिए छोटे छोटे से कट्स लगा देना है। यहाँ की फिनिशिंग के साथ ही हमारी एक साइड की फिटिंग हो चुकी है। अब ऐसे हम घुमा देंगे इसको और इसी तरह से इस साइड की भी फिटिंग कर लेंगे। इस साइड की फिटिंग भी हमने कर दी है। अब जो भी हमारा निशान वाले साइड होता है ये हमेशा हमारा फ्रंट पार्ट होता है। तो फ्रंट पार्ट को हमें लेना है यहाँ से दामन को, और यहाँ से इसको हम एक और ये दो, दो पलटी में इसको फोल्ड कर लेंगे। दामन को हमने फोल्ड कर दिया, इसको हम रख लेंगे सीधा करके। सीधा करने के बाद हम ये अपनी लेस ले लेंगे,
एक लेस हम यहाँ पर लगाएंगे और एक बार यहाँ पर लगाएंगे।
दोनों लेस हमारी लग चुकी हैं। अब हम बनाएंगे इसके चौक। तो एक साइड का फ्रंट वाला दामन हमने इसमें तैयार कर लिया है, दोनों साइड के चौक अब हमें बनाना है। तो यहाँ से एक साइड वाले पार्ट को हटाएंगे और यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये हम फोल्ड करेंगे इसको एक और ये दो बार। कॉर्नर पे हम पक्की सिलाई कर देंगे और इस तरह से हमें चौक फोल्ड करना है। ये जो हमारा निशान है यहाँ से इतना लेना है और इसको थोड़ा सा दबा देना है। इसको हम यहाँ से बीच में से इस तरह से खोल के रखेंगे। इस साइड वाला फैब्रिक इस साइड और बैक वाला पार्ट इस साइड रख लेना है और इस तरह से मार्जिन को भी अलग-अलग कर लेना है। अब यहाँ से हम इसको बराबरी से ऊपर तक फोल्ड करते हुए चले जाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे हमने सुई को अंदर रख दिया है और इस साइड के चौक को भी यहीं से फोल्ड करना स्टार्ट कर देना है। ये जो हमारा कट है यहीं तक हमें फोल्ड करके तैयार चाहिए। तो ये देखिए आ गया ना। अब यहीं से इसको घुमाएंगे। घुमाने के बाद यहीं से हम इसके ऊपर पॉइंट की सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स कितने बढ़िया तरीके से हमारा चौक फोल्ड हो चुका है। इसी तरह से हम ये वाला चौक भी फोल्ड कर लेंगे। इसी की जैसे हमने इस वाले चौक को भी बना दिया है। तो फ्रंट वाला दामन तो हमारा रेडी है। हमें चौक के पास से यहाँ से इस तरह से मिलाना है। फ्रंट के दामन के पास ऐसे बराबरी से हमें निशान लगा देना है। ऐसे हमें इस साइड भी निशान लगाना है। अब पीछे वाला दामन लेंगे हम और यहाँ से इसको डबल पलटी में फोल्ड करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, पीछे का दामन भी हमारा फोल्ड हो चुका है। तो इसी के साथ हमारा सिंपल कुर्ता बन के रेडी हो गया है। तो आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करके बता दीजिए कि आपको सिंपल कुर्ता कैसा लगा। पूरा तैयार हो चुका है। अब आपको दीदी इसको वेयर करके दिखाएंगी कि ये पहनने में कैसा लग रहा है।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे वेयर कर लिया है। तो ये रहा हमारा सिंपल कुर्ता और सिंपल ही शलवार भी वेयर की है मैंने, जो हमने आपको पिछली वीडियो में बताई थी, जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अगर आपने सिंपल शलवार की कटिंग Stitching नहीं देखी है तो आप जाकर देख लीजिए। सिंपल सलवार और सिंपल कुर्ती। गला हमारा कुछ इस तरीके से आया है बनकर, ये देखिए इसकी फिनिशिंग भी आप देख लीजिए, दोनों साइड से एक बराबर आ गया है। और स्लीव्स भी आप देख लीजिए, अच्छी बढ़िया है, मतलब कंफर्टेबल वाली स्लीव्स हैं। तो कुछ इस टाइप का ये सिंपल सूट बनकर आया है। अगर आपको ये पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।